जय माता दी। vaishno devi से जुड़ी हर लेटेस्ट जानकारी जानने के लिए Subscribe करें Devotional Point और बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं।
जय माता Devotional Point एक बार फिर से आप सभी भक्तों के लिए नई और ताज़ी वीडियो लेकर हाजिर है। इस वीडियो में Devotional Point आप भक्तों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी लेकर आया है और इस वीडियो का पूरा अंत तक देखना ना भूले। अगर आप माता रानी की यात्रा करना चाहते हैं तो आपको ये खुशखबरी सबसे पहले सुननी चाहिए। साथ ही इस वीडियो को देखने के बाद हमारे चैनल को Subscribe करना और इस वीडियो को सभी माता के भक्तों तक शेयर करना भी ना भूले। तो बढ़ते हैं वीडियो में, अगर बात करते हैं क्या है बड़ी खुशखबरी आप सभी भक्तों के लिए। आप भक्तों की जानकारी के लिए Devotional Point बताना चाहता है, पिछले एक महीने से जो भी भक्त माता रानी की यात्रा पर आ रहा है उन्हें ट्रेन की सेवाएं कतई भी नहीं मिल रही है, जिसका सबसे बड़ा कारण है ट्रेनों का रद्द होना। पिछले एक महीने से ज्यादा हो गया, जो भी ट्रेन जम्मू या फिर कटरा आ रही थी वो सभी ट्रेनें रद्द हो गई, जिसका कारण है पंजाब में हो रहे किसानों का विरोध प्रदर्शन। पंजाब में जो विरोध प्रदर्शन हो रहा है किसानों का, वो रेलवे पटरी पर बैठकर हो रहा है, जो कि बिल्कुल भी खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। हाँ, भक्तों की जानकारी के लिए बता देना चाहता हूँ, पंजाब में जो किसान है उन सभी का विरोध प्रदर्शन चल रहा है और उनका प्रदर्शन जो हो रहा है सरकार के खिलाफ रेलवे पटरी पर बैठकर हो रहा है, जो कि बड़ा कारण बना है रेलों का रद्द होना। वहीं आप भक्तों के लिए अच्छी खबर ये आई है कि हाई कोर्ट के फैसले के बाद जब हाई कोर्ट ने सरकार को फटकार लगाई और उनसे पूछा कि आप पिछले एक महीने से क्या कर रहे हैं, क्यों ऐसा हो रहा है कि विरोध प्रदर्शन खत्म नहीं हो रहा और अगर प्रदर्शन होना ही है तो वो कहीं और क्यों नहीं हो सकता, क्यों पटरी पर बैठे हैं किसान। वहीं कोर्ट की फटकार के बाद कोर्ट ने यह भी आदेश दिया है कि जल्द से जल्द पटरी से सभी किसानों को हटाया जाए और रेल सेवा को फिर से बहाल किया जाए, रेल सेवा फिर से चलाई जाए, जिससे कि सभी लोग रेलवे संसाधन का उपयोग कर सकें। तो ये अपना में बहुत ही बड़ी खुशखबरी है जो कि Devotional Point सबसे पहले बता रहा है, यानी कि जल्द ही ट्रेनें सभी भक्तों के लिए शुरू होंगी, सभी ट्रेनें फिर से कटरा और जम्मू तक आ पाएंगी। वहीं बढ़ते हैं वीडियो में, अगर बात करते हैं श्राइन बोर्ड की तरफ से दो बड़ी अपडेटों की। आप भक्तों की जानकारी के लिए बता देना चाहता है Devotional Point, हर बार की तरह श्राइन बोर्ड ने फिर से यात्रियों की संख्या को बढ़ा दिया है। पहले यात्रियों की संख्या प्रतिदिन सात हजार हुआ करती थी, जो कि अब बढ़कर पंद्रह हजार हो गई है। हालांकि कुछ भक्तों को ये अच्छी बात लग सकती है, पर अगर इसको सही मायने में देखा जाए तो भक्तों की संख्या पंद्रह हजार क्या अगर पचास हजार भी हो जाए तब भी भक्तों की भीड़ श्राइन बोर्ड को नहीं देखने को मिलने वाली है, क्योंकि यहाँ पर कोई प्रोटोकॉल सही से बनाया ही नहीं गया है। भक्तों को नहीं पता है कि उन्हें असल में आना कैसे है, भक्तों को नहीं पता है कि उनका कोरोना टेस्ट कहाँ होगा। और यहाँ पर सबसे ज्यादा जो भक्तों को संकट देखने को मिल रहा है वो कोरोना रिपोर्ट को लेकर ही मिल रहा है। वहीं अगर श्राइन बोर्ड असल में चाहता है कि श्री माता vaishno देवी की यात्रा भी कुछ पहले जैसे ही देखने को मिले तो श्राइन बोर्ड को भी और जम्मू कश्मीर सरकार को भी बैठकर इस पे विचार करना होगा। बाकी राज्यों की तरह उन्हें भी कोरोना रिपोर्ट हटानी होगी। अगर मैं बात करूं भारत में स्थित बाकी बड़े तीर्थ स्थलों की, जैसे केदारनाथ, बद्रीनाथ, तिरुपति बालाजी, तो वहां पर भी कोई भी कोरोना रिपोर्ट इस समय मान्य नहीं है, यानी कि भक्तों को अगर दर्शन करने जाना है तो कोई भी कोरोना रिपोर्ट की फिलहाल जरूरत नहीं है। तो कुछ ऐसा ही श्राइन बोर्ड को भी करना होगा, तब कहीं जाकर भक्त माता रानी की यात्रा पर आ पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर भक्तों के सामने सिर्फ कोरोना रिपोर्ट ही एक बड़ा चैलेंज नहीं है। भक्तों के सामने यहाँ पर सबसे बड़ी चुनौती आती है माता रानी की यात्रा तक पहुंचना। ना तो ट्रेनों का साधन है, ना ही बसों का साधन है जिससे भक्त अच्छे से माता रानी की यात्रा पर आ सकें। वहीं अगर एक तरफ देखा जाए तो जम्मू कश्मीर से आने वाले भक्तों के लिए श्राइन बोर्ड ने कोई भी कोरोना टेस्ट को अनिवार्य नहीं किया है, जबकि भारत में स्थित बाकी राज्यों से आने वाले भक्तों के लिए कोरोना टेस्ट को अनिवार्य किया गया है। जहां पर श्राइन बोर्ड को और जम्मू कश्मीर सरकार को ये चीज़ समझना जरूरी है कि कोरोना तो किसी को भी हो सकता है और जम्मू कश्मीर के लोगों को भी कोरोना पाया जा सकता है। अगर आप उनका टेस्ट नहीं कर रहे हैं और सिर्फ बाहर से आने वाले लोगों का टेस्ट कर रहे हैं, ये कहीं ना कहीं भेदभाव को दर्शाता है। मैं उम्मीद करता हूँ श्राइन बोर्ड और जम्मू कश्मीर सरकार इस पर ज़रूर विचार करेगी और आने वाले समय में कोरोना रिपोर्ट या तो सबके लिए मान्य की जाएगी या फिर सबके लिए हटाई जाएगी। वहीं बात करते हैं अपनी तीसरी और आखिरी अपडेट की। आप भक्तों की जानकारी के लिए बता देना चाहता हूँ, जम्मू कश्मीर सरकार द्वारा किसी भी तरीके के क्वारंटीन के प्रतिबंध को अब हटा लिया गया है, यानी कि अब क्वारंटीन होने का भक्तों को डर नहीं रहेगा। मैं उम्मीद करता हूँ आप भक्तों को वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर आप Devotional Point की बात से सहमत हैं, अगर आप सपोर्ट करते हैं हमारी बात का, तो इस वीडियो को आप भक्तों तक ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं, जिससे कि हमारी बात प्रशासन तक पहुंच सके, जम्मू कश्मीर सरकार और श्राइन बोर्ड तक भी पहुंच सके और वो हमारी बातों पर ज़रूर विचार करें। तो बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी भक्तों का ये वीडियो देखने का। मैं आशा करता हूँ भक्तों को वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आप भक्तों को वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को सभी माता के भक्तों तक शेयर करना ना भूले, साथ ही हमारे चैनल को Subscribe करना भी ना भूले। वहीं अगर आप चाहते हैं श्री माता vaishno देवी यात्रा से जुड़ी नई और ताज़ा तस्वीरें पाना, तो आप हमें Instagram और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको स्क्रीन पर और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी।